Hello everyone, welcome to Breaktime Classes. इस वीडियो में हम कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो कि आर्थिकी से संबंधित है, मोस्टली बजट वाले क्वेश्चन है या फिर जो भी इकोनॉमिक्स से संबंधित लेटेस्ट वाले डेटा है उनसे क्वेश्चन लिए गए हैं। और ये आने वाले UPPCS के एग्जाम के लिए और बाकी एग्जाम्स के लिए R O R O video सभी के लिए इंपॉर्टेंट होगा। और आर्थिकी का हमने वीडियो पहले ही कवर किया हुआ है, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है जहाँ से आप पूरा वीडियो देख सकते हैं। और ये डेटा आसानी से याद नहीं होते हैं, इसीलिए हम ये MCQ सॉल्व करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। जितने भी हैंड रिटन नोट्स वगैरह या फिर जो भी टेस्ट है उसको ज्वाइन करने के लिए जो नंबर दिया है इस पर WhatsApp कर कर ग्रुप की डिटेल ले सकते हैं। तो चलिए शुरू करेंगे। सबसे पहले सात पीएम मित्र पार्क बनाने के लिए जो स्थानों की घोषणा कर दी गई है उनमें से कौन सा उन राज्यों में शामिल नहीं है जहां पर ये पार्क स्थापित होने हैं। तो पहला यहाँ पर ऑप्शन है तमिलनाडु, दूसरा तेलंगाना, तीसरा उत्तर प्रदेश, चौथा यहाँ पर आंध्र प्रदेश। तो कहाँ पर ये पार्क स्थापित नहीं होंगे, सातों की जो घोषणा की गई है तो ये आंध्र प्रदेश में स्थापित नहीं होगा। अभी जो सात घोषणा की गई है उसमें ये तमिलनाडु में है, तेलंगाना में, कर्नाटक, महाराष्ट्र, गुजरात, मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश में स्थापित होगा। तो इसमें उत्तर प्रदेश भी शामिल है, याद रखना है। साथ ही इनके स्टेट के नाम याद रखने हैं। यहाँ पे पहले तो जो है ता ता से तमिलनाडु, तेलंगाना हो गया, महाराष्ट्र और गुजरात एक साथ बने थे 1960 में, तो इनकी स्थापना मतलब महाराष्ट्र और गुजरात को एक साथ याद करना है। उसके बाद मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश को एक साथ याद कर लीजिए, कर्नाटक एक अलग से याद कर लीजिए, बस इतना याद करना है, सातों राज्य याद होनी चाहिए बस। नेक्स्ट है यहाँ पर उत्तर प्रदेश में वनावरण और वृक्षावरण कुल भौगोलिक क्षेत्र का कितने प्रतिशत है? तो इसका सही ऑप्शन होगा 9.23%। ये टोटल है, इसमें वनावरण भी आ जाएगा, वृक्षावरण भी आ जाएगा। तो सिर्फ वनावरण की अगर बात की जाए तो 6.15% है यूपी में, और सिर्फ वृक्षावरण की बात की जाए तो 3.08% है। अब दोनों को ऐड कर दिया जाएगा तो 9.23% हो जाएगा। ये सर्वाधिक वन यूपी में कहाँ है? तो सोनभद्र, सोनभद्र में है, और सबसे कम कहाँ है? तो संत रविदास नगर में, या उसी को भदोही बोलते हैं, तो वहाँ पे सबसे कम वन है। भारत की बात करें तो भारत में टोटल वनावरण कितना है? तो 24.62%, 24.62% टोटल है। इनमें से जो वनावरण है, केवल वनावरण की बात करें तो 21.71% है, और वृक्षावरण सिर्फ बात करें तो 2.91% है। टोटल 24 है, और अगर यहाँ पे पॉइंट में याद रखना है टोटल है 24.62, और केवल वनावरण की बात करें तो 21.71 है, और केवल वृक्षावरण की बात करें तो 2.91% है। ये हमने जो है कृषि और वन वाला जो डेटा है, वन रिपोर्ट वाला, उसमें कवर किया हुआ है। नेक्स्ट है यहाँ पर फरवरी 2023 में प्रस्तुत यूपी बजट 2023-24 का आकार कितना है? तो यूपी का बजट था 6.90 लाख करोड़, 6.90 लाख करोड़ यूपी का यहाँ पर बजट था। नेक्स्ट बात करें पेश किसने किया था बजट? तो सुरेश खन्ना के द्वारा, ये जो वित्त मंत्री हैं यूपी के, उनके द्वारा पेश किया गया था।
नेक्स्ट है, एक फरवरी 2023 को प्रस्तुत किए गए केंद्रीय बजट 2023-24 का आकार कितना था? अभी हमने यूपी की बात की थी, अब केंद्रीय बजट की यहाँ पर बात की जा रही है। पहला ऑप्शन है 45.03 लाख करोड़, दूसरा है 47.50, फिर है 49.50, फिर है 43.03। तो ये बजट था 45.03 लाख करोड़। ये निर्मला सीतारमण जी के द्वारा इसको एक फरवरी को पेश किया गया था और निर्मला सीतारमण का ये पांचवां बजट था। अभी तक सर्वाधिक बार बजट किसने पेश किया है? तो मोरारजी देसाई के द्वारा सबसे ज़्यादा बार बजट पेश किया गया है। नेक्स्ट बात करेंगे बजट 2023-24 में घाटा अनुमानों को सुमेलित कीजिए। तो राजकोषीय घाटा यानी फिस्कल डेफिसिट कितना था इस बार? तो 5.9 था, 5.9 परसेंट है ये। और राजस्व घाटा कितना था? तो 2.9 था। प्राथमिक घाटा कितना था? तो 2.3 था। प्रभावी राजस्व घाटा कितना था? तो 1.4 था। इसी क्रम में याद रखना है, घटते क्रम में पहले राजकोषीय घाटा यानी फिस्कल डेफिसिट, फिर रेवेन्यू घाटा यानी राजस्व घाटा यानी रेवेन्यू डेफिसिट, फिर प्राइमरी घाटा हो जाएगा, फिर यहाँ पर प्रभावी राजस्व घाटा हो जाएगा 1.7। तो इसी क्रम में 5.9, 2.9, 2.3 और 1.7 याद रखना है। सही ऑप्शन होगा ए 1 2 3 4। नेक्स्ट बात करेंगे केंद्रीय बजट में आत्मनिर्भर स्वच्छ पौध कार्यक्रम हेतु कितने धन का आवंटन किया गया है? तो यहाँ पर जो आवंटन किया गया, पहला ऑप्शन है 2500 करोड़, फिर है 1000 करोड़, 2200 करोड़, 3000 करोड़। तो सही ऑप्शन होगा 2200 करोड़ का आवंटन इसके लिए किया गया है। नेक्स्ट है केंद्रीय बजट के अनुसार रुपया प्राप्ति के स्रोतों में शीर्ष क्या है? हमें सबसे ज़्यादा पैसा कहाँ से प्राप्त होता है? तो वैसे तो उधार जो अन्य देवताएं होती हैं, उधार और अन्य देयताएं, ये पहले नंबर पे आ जाएंगी। जो हम अलग अलग देशों से लेते हैं या फिर किसी संगठन से लेते हैं तो वो पहले नंबर पर हमेशा आता है। लेकिन अक्सर जो ऑप्शन में पूछा जाता है ये सभी मदें पूछी जाती हैं। तो इसमें नंबर वन पे आएगा जीएसटी। जीएसटी से हमसे हमें जो है सबसे ज़्यादा पैसा इस बार प्राप्त हुआ है। सेकेंड पे आता है निगम कर और आयकर। यहाँ पर जीएसटी का जो परसेंटेज है वो 17% है। निगम कर और आयकर दोनों का 15-15% है, ये याद रखना है। तो पहले नंबर पर जीएसटी आएगा। नेक्स्ट बात करेंगे बजट 2023-24 के अनुसार सुमेलित कीजिए। तो स्वच्छ भारत मिशन के लिए कितने रुपए रखे गए हैं? तो बारह हज़ार एक सौ बानबे करोड़ रुपए स्वच्छ भारत मिशन के लिए रखे गए हैं। इसमें ग्रामीण और शहरी दोनों आ जाएगा। अगर शहरी की बात करें तो उसके लिए पाँच हज़ार करोड़ रुपए रखे गए हैं। और यहीं पे अगर ग्रामीण पूछ लिया जाएगा तो ग्रामीण के लिए रखे गए हैं सात हज़ार एक सौ बानबे करोड़ रुपए। शहरी के लिए कम है पाँच हज़ार करोड़ रुपए, ग्रामीण के लिए सात हज़ार एक सौ बानबे करोड़ रुपए। टोटल अगर केवल स्वच्छ भारत मिशन पूछा जाए तो बारह हज़ार एक सौ बानबे करोड़ रुपए। पीएम आवास योजना के लिए कितना रखा गया है? तो आवंटन किया गया है उन्यासी हज़ार पाँच सौ नब्बे करोड़, उन्यासी हज़ार पाँच सौ नब्बे करोड़। और इसमें जो है काफ़ी ज़्यादा वृद्धि हुई है पिछले साल के हिसाब से। कितनी वृद्धि हुई है? सिक्सटी सिक्स परसेंट इसमें वृद्धि की गई है, तो ये इंपॉर्टेंट है। मनरेगा के लिए साठ हज़ार करोड़ रुपए का आवंटन किया गया है। जल जीवन मिशन के लिए सत्तर हज़ार करोड़ का आवंटन किया गया है। तो यहाँ पर जो सही ऑप्शन होगा पहले का दूसरा ऑप्शन होगा यहाँ पर सी।
नेक्स्ट है, बजट 2023-24 में घोषित प्राथमिकताओं में शामिल नहीं है। तो पहला यहाँ पर समावेशी विकास, दूसरा है हरित विकास, तीसरा है बुनियादी ढांचा और निवेश। तो तीनों इसमें शामिल हैं, ऑप्शन होगा डी। तो सात प्राथमिकताएं जो शामिल हैं बजट के इस बार में, तो उनको बोला जा रहा है सप्तऋषि हैं ये। कौन कौन सा है इसमें? समावेशी विकास, अंतिम छोर तक पहुंच, अवसंरचना और निवेश, सक्षमता को सामने लाना, हरित विकास, युवा शक्ति और वित्तीय क्षेत्र। इन इतनी चीज़ों को सप्तऋषि में शामिल किया गया है। नेक्स्ट बात करेंगे, महिला सम्मान बचत पत्र प्रमा, बचत प्रमाण पत्र योजना के तहत महिलाओं और लड़कियों को अधिकतम दो लाख रुपए दो वर्ष तक की अवधि के लिए जमा करने पर किस दर से ब्याज दिया जाएगा? तो दो लाख, यहाँ पे सभी चीज़ें याद रखनी है कि दो लाख अधिकतम इसकी सीमा है, दो वर्ष तक की अवधि के लिए जमा करने पर जो ब्याज दिया जाएगा वो पूछा गया है इसमें। तो six percent, seven percent, seven point five percent या फिर एट परसेंट। तो सही ऑप्शन होगा सेवन पॉइंट फाइव परसेंट। नेक्स्ट है यहाँ पर पीएम प्रणाम योजना का उद्देश्य क्या है? तो पीएम प्रणाम योजना का पहला यहाँ पे ऑप्शन है वरिष्ठ नागरिकों का कल्याण करना, दूसरा है कृत्रिम बुद्धिमत्ता यानी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को बढ़ावा देना, तीसरा है यहाँ पर रास, रासायनिक उर्वरकों के स्थान पर वैकल्पिक उर्वरकों के प्रयोग को बढ़ावा देना, चौथा है उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो सही ऑप्शन होगा यहाँ पर रासायनिक उर्वरकों के स्थान पर वैकल्पिक उर्वरकों को बढ़ावा देना। अब पीएम प्रणाम का फुल फॉर्म क्या है? तो प्रधानमंत्री promotion of alternative nutrients for agriculture management. फिर से सुन लीजिए, promotion of alternative nutrients for agriculture management. Next बात करेंगे यहाँ पर बजट 2023-24 के तहत जीडीपी का कितना प्रतिशत स्वास्थ्य क्षेत्र में व्यय करने का अनुमान यहाँ पर लगाया गया है। तो यहाँ पर जो पहला ऑप्शन है 1.5 है, दूसरा है 1.8, तीसरा है 2.1 और चौथा है 2.4। तो स्वास्थ्य क्षेत्र में जीडीपी का कितना व्यय किया जाएगा? तो 2.1 परसेंट, टू पॉइंट वन परसेंट। और यहीं पे अगर शिक्षा की बात कर ली जाए तो शिक्षा के लिए 2.9 परसेंट की बात की गई है। ये दोनों याद रखना है, यही दोनों इंपॉर्टेंट है, शिक्षा के लिए 2.9 और स्वास्थ्य के लिए 2.1। नेक्स्ट है यहाँ पर बजट 2023 में जो कुल सब्सिडी में शीर्ष मदों का क्रम क्या है, मतलब सबसे ज़्यादा सब्सिडी किस क्षेत्र में दी गई है। तो यहाँ पर पहले नंबर पे आएगा खाद्य सब्सिडी, दूसरे पे आएगा यहाँ पर उर्वरक सब्सिडी और तीसरे पे आएगा पेट्रोलियम सब्सिडी। तो वन थ्री टू जहाँ पे होगा वही सही होगा। यहाँ पे सही ऑप्शन जो है one three two, option number A. Next बात करेंगे, भारत सरकार ने जो बजट 2023-24 में पारंपरिक कारीगरों और शिल्पकारों के लिए किस नई योजना की घोषणा की है? तो पहली योजना यहाँ, पहला जो है यहाँ पर विश्वकर्मा सम्मान योजना, दूसरा है पीएम विश्वकर्मा योजना, तीसरा है यहाँ पर पीएम विश्वकर्मा कौशल सम्मान योजना, चौथा है यहाँ पर कौशल सम्मान योजना। तो सही जो ऑप्शन होगा सी, पीएम विश्वकर्मा कौशल सम्मान योजना। और इसके तहत जो है उन कारीगरों और शिल्पकारों का जो है विकास किया जाएगा जो कि पारंपरिक क्षेत्र से संबंधित है। पारंपरिक जो शिल्पकार होंगे या कारीगर होंगे उनका विकास किया जाएगा, उनको वित्तीय सहायता दी जाएगी, कौशल प्रशिक्षण उनका दिया जाएगा और उनको जो वैश्विक बाजार होते हैं उनसे जोड़ने की कोशिश की जाएगी, डिजिटलाइज किया जाएगा उनको। तो बहुत सारी चीज़ें उनके लिए है।
गोबर धन योजना में ओ का अर्थ क्या है यहाँ पर जो गोबर लिखा है इसमें, तो पहला ऑप्शन है ऑपरेशनल, सेकंड है अपॉर्चुनिटी, थर्ड है अपोजिट या फिर ऑर्गेनिक। तो सही इसका ऑप्शन होगा ऑर्गेनिक। गोवर्धन का फुल फॉर्म होता है galvanising organic bio agro resource Dhan, उसके बाद धन का धन ही रहता है तो इसको याद रखना है, galvanising organic bio agro resource Dhan. और 2023-24 में इसके तहत कहा गया है कि दस हज़ार रुपये इसके लिए रखे गए हैं, दस हज़ार करोड़ रुपए, दस हज़ार करोड़ रुपए इसके लिए रखे गए हैं। और कहा गया है कि 500 जो हैं नए जो वेस्ट टू वेल्थ वाले जो संयंत्र लगते हैं वो 500 संयंत्र लगाए जाएंगे, टोटल 500 संयंत्र लगाए जाएंगे। और ये जो गोवर्धन स्कीम है इसकी शुरुआत कब हुई थी, तो 2018 में इसकी शुरुआत हुई थी। कहाँ से इसकी शुरुआत हुई थी, तो करनाल हरियाणा से इसकी शुरुआत की गई थी। और 2023-24 में इसके लिए 10,000 करोड़ रुपए रखे गए हैं, जिसके तहत जो है 500 नए कचरे से संपदा जो वाले मतलब वेस्ट टू वेल्थ वाले संयंत्र स्थापित किए जाएंगे। नेक्स्ट बात करते हैं, गोवर्धन योजना का शुभारंभ कहाँ से किया गया था, तो ये करनाल हरियाणा से किया गया था, ऑप्शन होगा बी। आर्थिक समीक्षा 2022-23 के अनुसार वित्त वर्ष 2022-23 में जो शीर्ष आयातगत वस्तु मतलब जो जिसका इंपोर्ट किया गया था उनमें नंबर वन पे कौन सा है, तो पेट्रोलियम तेल और स्नेहक है पहले नंबर पर, उसके बाद इलेक्ट्रॉनिक्स वगैरह आता है। नेक्स्ट बात करेंगे आर्थिक समीक्षा 2022-23 के अनुसार इस वित्त वर्ष में जो निर्यातगत वस्तु मतलब एक्सपोर्ट जिसका किया गया था उसमें नंबर वन पे कौन था, तो कच्चा तेल, पेट्रोलियम उत्पाद, कोयला सहित मिला के, तो ये सब जो है ये निर्यातगत इंपोर्ट एक्सपोर्ट में आएगा। उत्तर प्रदेश बजट दो हज़ार तेईस चौबीस में निर्माण कामगार की मृत्यु, विकलांगता सहायता और अक्षमता पेंशन योजना तथा निर्माण कामगार अंत्येष्टि सहायता योजना को एकीकृत करके कौन सी नई योजना बनाई गई है? तो यहाँ पर दो योजना कंबाइन कर दी गई है और इसका नाम रख दिया गया है निर्माण कामगार मृत्यु व दिव्यांगता सहायता योजना। इसके तहत जो है अगर किसी व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है तब उसमें कामगार की मृत्यु हो जाती है तब उसको जो सहायता दी जाएगी वो पाँच लाख रुपए होगी। पाँच लाख रुपए सहायता जो है मृत्यु होने पर, और चार लाख रुपए जो है अगर पूर्ण रूप से वो दिव्यांग हो गया है मतलब विकलांग या दिव्यांग हो गया है तब चार लाख रुपए। इसके अलावा अगर आंशिक दिव्यांग है तो तीन लाख रुपए दिए जाएंगे। नेक्स्ट है वर्ष 2022 में उत्तर प्रदेश में बेरोजगारी दर कितने प्रतिशत हो गई है? तो पहला यहाँ पर 14.4, फिर है 6.2, इसके अलावा 10.4 या फिर 4.2। तो सही ऑप्शन होगा 4.2 हो गई है उत्तर प्रदेश की बेरोजगारी दर। नेक्स्ट बात करेंगे उत्तर प्रदेश बजट 2023-24 में ग्राम पंचायत एवं वार्ड स्तर पर डिजिटल लाइब्रेरी की स्थापना हेतु कितनी राशि का प्रावधान किया गया है? तो पहला ऑप्शन है यहाँ पर 100 करोड़ रुपए, दूसरा है 150, फिर 250 या फिर 300 करोड़ रुपए। तो इसका जो सही ऑप्शन होगा वो होगा 300 करोड़ रुपए की व्यवस्था इसके लिए की गई है। इसके अलावा एक चीज़ और याद रखिएगा कि प्रधानमंत्री स्कूल फॉर राइजिंग जो स्कूल फॉर राइजिंग इंडिया यानी पीएम श्री योजना, पीएम श्री के तहत कितने रुपए का आवंटन किया गया है? तो 510 करोड़ रुपए का आवंटन किया गया है, 510 करोड़ रुपए का आवंटन किया गया है। इसके अलावा समग्र शिक्षा अभियान की अगर बात की जाए तो समग्र शिक्षा अभियान के लिए 20,255 करोड़ रुपए का आवंटन किया गया है। डिजिटल लाइब्रेरी के लिए कितना है? तो 300 करोड़ है।
नेक्स्ट है यहाँ पर रबी विपणन वर्ष 2023-24 हेतु गेहूं का न्यूनतम समर्थन मूल्य यानी एमएसपी जो है प्रति क्विंटल कितना निर्धारित किया गया है। पहला ऑप्शन है 1950, फिर 2110, 1875 या फिर 2125। तो यहाँ पर सही ऑप्शन होगा 2125, ऑप्शन डी 2125 ऐसे याद रखिए। इसके पहले ये था दो हज़ार पंद्रह, इससे पहले था 2015 इसका मूल्य, अब हो गया है इक्कीस सौ पच्चीस रुपये पर क्विंटल। नेक्स्ट बात करेंगे देश की जीडीपी में उत्तर प्रदेश का योगदान कितना है। तो पहला है पाँच परसेंट से अधिक, फिर छः परसेंट से, या फिर सात परसेंट से, या फिर आठ परसेंट से अधिक। तो सही ऑप्शन होगा आठ परसेंट से अधिक उत्तर प्रदेश का पूरे देश की जीडीपी में योगदान है। अगर यूपी की सिर्फ जो जो कहा जाता है जीएसडीपी, जीएसडीपी कितनी है, यूपी की जीडीपी यानी कितनी है, तो ये है नाइनटीन परसेंट, नाइनटीन परसेंट। नेक्स्ट बात करेंगे मुख्यमंत्री कृषक दुर्घटना कल्याण योजना के अंतर्गत दुर्घटनावश मृत्यु या फिर दिव्यांगता की दशा में अधिकतम जो धनराशि का प्रावधान है वो कितना दिया जाएगा, तो पाँच लाख रुपए इसके लिए भी दिए जाएंगे। जो पूर्ण रूप से दिव्यांग हो जाए या फिर मृत्यु हो जाए तो पाँच लाख रुपए। नेक्स्ट बात करेंगे मुख्यमंत्री कन्या सुमंगला योजना के तहत कितनी धनराशि का प्रावधान किया गया है। तो इसके तहत जो पहला ऑप्शन है सौ करोड़ या फिर बारह सौ करोड़, एक हज़ार पचास करोड़ या फिर दो हज़ार करोड़। तो सही ऑप्शन होगा एक हज़ार पचास करोड़ रुपए का आवंटन किया गया है मुख्यमंत्री कन्या सुमंगला योजना के तहत। नेक्स्ट बात करेंगे उत्तर प्रदेश में, यहाँ पर कन्या सुमंगला योजना याद रखिए कब आई थी, तो सन दो हज़ार उन्नीस में आई थी। काफ़ी पॉपुलर योजना है इसलिए इंपॉर्टेंट है। उत्तर प्रदेश के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है यहाँ पर प्रधानमंत्री जनधन योजना के अंतर्गत देश में खोले गए कुल खातों में उत्तर प्रदेश का द्वितीय स्थान है। दूसरा कथन है वित्तीय वर्ष 2022-23 के दौरान सकल राज्य मूल्यवर्धन में प्राथमिक क्षेत्र का योगदान बढ़ा है। तो प्राथमिक क्षेत्र का मतलब होता है जो कृषि या फिर कृषि से संबद्ध जो क्षेत्र होते हैं, फिशरीज वगैरह, तो ये सभी इसमें आ जाते हैं प्राथमिक क्षेत्रों में। तो यहाँ पे जो कथन सही होगा वो केवल दूसरा वाला सही होगा। उत्तर प्रदेश का स्थान जनधन खाते खोलने वालों की संख्या में पहले नंबर पर है। और यहाँ पर जो प्राथमिक सेक्टर की बात करें तो इसका जो है मूल्यवर्धन हुआ है और कितना हुआ है, तो वर्तमान की बात करें तो पहले 2021-22 में था तीन परसेंट जो मूल्य वृद्धि थी इसकी, और जो अभी की बात करें 2022-23 के दौरान तो ये 3.5 परसेंट था कृषि और संबंधित क्षेत्र। तो यहाँ पर केवल दूसरा वाला सही होगा, ऑप्शन होगा बी। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगर प्रश्न आपको पसंद आ रहे हो तो लाइक वगैरह कर दिया करिए। अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब वगैरह कर लेना। निम्नलिखित में से कौन सी समिति बैंकिंग क्षेत्र में सुधार से संबंधित नहीं है? तो बहुत सारी समितियां मैंने कराई हुई हैं, हर क्षेत्र से संबंधित, चाहे बैंकिंग हो, वित्तीय क्षेत्र हो, केंद्र राज्य संबंध हो, तो उसका वीडियो मैं इसी वीडियो के लिंक में डिस्क्रिप्शन में सेंड कर दूंगी उसका लिंक, तो वहाँ से सभी समितियाँ देख लीजिएगा। अभी जान लीजिए कि विमल जालान समिति जो है बैंकिंग क्षेत्र से संबंधित है, उर्जित पटेल समिति भी है, एम एम एन गोईप्रिया समिति भी है, दिनेश गोस्वामी समिति जो है ये इलेक्शन से संबंधित है, निर्वाचन से संबंधित है।
नेक्स्ट बात करेंगे, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है, देश की मौद्रिक नीति का निर्धारण आरबीआई यानी भारतीय रिजर्व बैंक करता है, ये सही है पहला कथन। दूसरा है, देश की राजकोषीय नीति का निर्धारण केंद्रीय वित्त मंत्रालय करता है, तो ये भी सही है कि राजकोषीय नीति का निर्धारण जो है वित्त मंत्रालय करता है और मौद्रिक नीति जो है आरबीआई जारी करती है। तो यहाँ पर दोनों सही है, ऑप्शन होगा एक और दो दोनों। नेक्स्ट बात करेंगे, मौद्रिक नीति समिति के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है यहाँ पर, मौद्रिक नीति समिति में कुल छः सदस्य होते हैं, जिसमें से तीन भारतीय रिजर्व बैंक यानी आरबीआई से होते हैं और तीन सदस्य केंद्र सरकार द्वारा नामित होते हैं। तो ये वाला कथन सही है, छः लोग होते हैं, एक तीन आरबीआई के, तीन सरकार के। भारतीय रिजर्व बैंक यानी आरबीआई का गवर्नर समिति का अध्यक्ष होता है, ये भी सही है। मौद्रिक नीति समिति की एक वर्ष में कम से कम चार बैठक होना अनिवार्य है और बैठक में गणपूर्ति कम से कम चार सदस्यों की होनी चाहिए। तो ये भी यहाँ पर सभी कथन सत्य हैं। यहाँ पे जो बैठक है वो वर्ष में चार चार बार न्यूनतम होनी ही चाहिए और गणपूर्ति यानी कोरम कंप्लीट करने में जो छः सदस्य हैं उनमें से चार लोगों का मौजूद होना जरूरी है। तो यहाँ पर सभी कथन सत्य हैं, ऑप्शन होगा डी। नेक्स्ट बात करेंगे, सर्वाधिक प्रति व्यक्ति आय वाला राज्य या फिर केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है? तो यहाँ पे सही ऑप्शन होगा, पहला है सिक्किम, दूसरा है दिल्ली, तीसरा है गोवा, चौथा है चंडीगढ़। तो यहाँ सही ऑप्शन होगा गोवा। गोवा में प्रति व्यक्ति आय सबसे ज़्यादा है, सेकंड नंबर पर सिक्किम आता है और थर्ड नंबर पर दिल्ली आता है। केंद्र शासित प्रदेशों की बात करें तो दिल्ली पहले नंबर पर है। नेक्स्ट बात करेंगे वस्तु और सेवा कर परिषद जो जीएसटी परिषद है के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है। पहला कथन है, इसके गठन का प्रावधान संविधान के अनुच्छेद दो सौ उन्यासी ए में किया गया है, तो ये सही है पहला वाला। इसका अध्यक्ष प्रधानमंत्री होता है जीएसटी परिषद का, तो ये वाला गलत है। यहाँ पर असत्य ही फाइंड आउट करना था, तो इसका जो अध्यक्ष होता है जीएसटी परिषद का वो वित्त मंत्री होता है। यह अपना निर्णय उपस्थित सदस्यों के कम से कम तीन चौथाई बहुमत से करती है ये परिषद, तो ये सही है। इसमें केंद्र के मत का जो मूल्य होता है वो एक तिहाई होता है, मतलब केंद्र का हिस्सा इसमें मत में एक बटे तीन होता है और राज्यों के मत जो होते हैं सामूहिक मत उनका दो तिहाई लिया जाता है। तो इसमें जो है सदस्य भी बहुत सारे शामिल होते हैं, हर राज्यों के वित्त मंत्री वगैरह शामिल होते हैं और देश का वित्त मंत्री इसका अध्यक्ष होता है। नेक्स्ट बात करेंगे, वह एकमात्र राज्य जो अपने बजट के आठ प्रतिशत से अधिक स्वास्थ्य क्षेत्र में खर्च करता है, तो वो कौन सा है? पहला है मेघालय, दूसरा तेलंगाना, थर्ड है अरुणाचल प्रदेश या फिर गोवा। तो ये जो मेघालय राज्य है ये अपने टोटल बजट का एट परसेंट से ज़्यादा यानी नाइन परसेंट के लगभग जो है नाइन पॉइंट कुछ परसेंट जो है ये अपना जो है स्वास्थ्य क्षेत्र में खर्च करता है। नेक्स्ट बात करेंगे, नीति आयोग के वर्तमान उपाध्यक्ष कौन है? तो पहला यहाँ पर ऑप्शन नरेंद्र मोदी, फिर बी आर सुब्रमण्यम, सुमन बेरी या फिर परमेश्वरन अय्यर। तो अध्यक्ष तो होते हैं जो देश के प्रधानमंत्री होते हैं। सीईओ वर्तमान में है बी आर सुब्रमण्यम और उपाध्यक्ष कौन है इस टाइम पे? तो सुमन बेरी हैं। उपाध्यक्ष इस टाइम पे सुमन बेरी हैं। पहले सीईओ परमेश्वरन अय्यर थे, अब बी आर सुब्रमण्यम है। तो ये सीईओ हो गए, ये अध्यक्ष हो गए। जो भी प्रधानमंत्री होता है वो पदेन अध्यक्ष होता है। इसके अलावा सुमन बेरी जो है ये उपाध्यक्ष हैं।
नेक्स्ट बात करेंगे, अगला क्वेश्चन है, अक्टूबर 2022 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने स्टैच्यू ऑफ यूनिटी अहमदाबाद में विश्व स्तर पर मिशन लाइफ लॉन्च किया था। लाइफ का पूर्ण रूप यानी फुल फॉर्म क्या होगा? तो पहला ऑप्शन है यहाँ पर लाइफ स्टाइल फॉर इन्वायरमेंट, दूसरा है लाइफ फॉर इंजीनियरिंग, तीसरा है लिविंग लिविंग फॉर अर्थ, चौथा यहाँ पर लाइफ फॉर अर्थ। तो सही ऑप्शन होगा यहाँ पर life style for environment, option A. Next है यहाँ पर भारत के शीर्ष पाँच निर्यात गंतव्यों में कौन शामिल नहीं है? तो भारत जो जितना भी एक्सपोर्ट करता है सबसे ज़्यादा एक्सपोर्ट कहाँ को करता है? तो पहला नंबर आएगा संयुक्त राज्य अमेरिका यानी यूएसए का। यहाँ पे शीर्ष पाँच पूछा है तो पहले नंबर पर यूएसए आएगा, सेकंड पे यूएई आएगा, सेकंड पे है यूएई, थर्ड पे है चीन, थर्ड पे चीन को निर्यात करता है, और चौथे नंबर पर बांग्लादेश है, चौथे नंबर पर बांग्लादेश है, और पाँचवें नंबर पर हांगकांग और सिंगापुर है दोनों। तो हांगकांग और सिंगापुर पाँचवें नंबर पर है। इसमें जो सा शामिल नहीं है वो कौन है? तो रशिया। रशिया शीर्ष पाँच में शामिल नहीं, यूएसए शामिल है, बांग्लादेश भी है यहाँ पर चौथे नंबर पर, चाइना भी यहाँ पर तीसरे नंबर पर है, यूएसए तो पहले नंबर पर है, यूएई सेकंड है। तो यहाँ पर रशिया शामिल नहीं है। नेक्स्ट बात करते हैं, अब यहाँ पे गंतव्यों की यहाँ पे एक्सपोर्ट की बात की गई है, इंपोर्ट में हम सबसे ज़्यादा आयात कहाँ से करते हैं? तो चाइना से सबसे ज़्यादा आयात करते हैं, सेकंड पे यूएई आता है, थर्ड पे यूएसए आता है। तो चाइना जहाँ पे हम एक्सपोर्ट तीसरे नंबर पर करते हैं वहाँ से लेते सबसे ज़्यादा हैं, आयात सबसे ज़्यादा करते हैं। नेक्स्ट बात करेंगे, सिपरी रिपोर्ट 2022 के अनुसार विश्व का दूसरा सर्वाधिक शस्त्र निर्यातक देश कौन सा है? तो सर्वाधिक जो शस्त्र का निर्यात करता है वो है अमेरिका, पहले नंबर पर है अमेरिका, सेकंड पे आएगा यहाँ पर रशिया, सेकंड पे रशिया आएगा। और यहाँ पर जो क्वेश्चन पूछा गया है क्वेश्चन में भी यही पूछा गया है कि दूसरे नंबर पर कौन है, तो दूसरे नंबर पर है रशिया। नेक्स्ट बात करते हैं, यहाँ पे अगर तीसरा नंबर भी पूछ लिया जाए तो पहले तो अमेरिका था, सेकंड पे रशिया था निर्यात करने में शस्त्रों के, तीसरे नंबर पर फ्रांस आएगा, फिर चौथे नंबर पर चाइना आता है और पांचवें नंबर पर जर्मनी आएगा। तो शीर्ष कम से कम पांच याद होना चाहिए, पहले अमेरिका, दूसरे पे रशिया, तीसरे पे फ्रांस, चौथे पे चाइना और उसके बाद जो जर्मनी आएगा पाँचवें नंबर पर। जलवायु पर, परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2023 में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो भारत का स्थान है यहाँ पर आठवां। शीर्ष तीन पे कोई नहीं है, याद रखना है कि जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक में पहला तीन स्थान किसी को भी नहीं दिया गया है। चौथे नंबर पर डेनमार्क है, चौथे नंबर पर डेनमार्क है। उसके बाद पांचवें नंबर की बात करें तो पांचवें पे स्वीडन है। उसके बाद छठवें पे तो फिर स्वीडन के बाद चिली आ जाएगा, मोरक्को आ जाएगा वगैरह आ जाएगा, लेकिन यहाँ पे आठवां नंबर याद रखना है भारत का है और पहले तीन पे कोई नहीं है, चौथे पे डेनमार्क, पांचवें पे स्वीडन। नेक्स्ट बात करेंगे, मार्च 2023 में जारी वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2023 में शीर्ष तीन देशों में शामिल नहीं है। तो कौन सा देश शीर्ष तीन में शामिल नहीं है? पहले नंबर पर तो यहाँ फिनलैंड हो गया, दूसरे नंबर पर डेनमार्क है, तीसरे नंबर पर आइसलैंड है। तो शीर्ष तीन में स्वीडन तो शामिल नहीं है, लेकिन चौथे नंबर पर देखा जाए तो चौथे नंबर पर इसराइल है, चौथे नंबर पर इसराइल है और पाँचवें नंबर पर हैप्पीनेस में कौन है? तो नीदरलैंड है, पाँचवें नंबर पर नीदरलैंड। तो ये कम से कम शीर्ष पाँच याद रख लीजिए, पहले पे फिनलैंड, दूसरे पे डेनमार्क, तीसरे पे आइसलैंड, चौथे पे इसराइल, पाँचवें पे नीदरलैंड।
क्यूएस एशिया यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2023 में किस विश्वविद्यालय को शीर्ष स्थान प्राप्त हुआ है? यहाँ पर क्यूएस एशिया की बात की जा रही है तो पहला ऑप्शन है यहाँ पर नेशनल यूनिवर्सिटी ऑफ सिंगापुर, दूसरा है पेकिंग यूनिवर्सिटी चाइना। ये पेकिंग यूनिवर्सिटी चाइना ही जो है ये क्यूएस एशिया यूनिवर्सिटी रैंकिंग में पहले नंबर पर है। सेकंड पे कौन है? तो सेकंड पे है नेशनल यूनिवर्सिटी ऑफ सिंगापुर। पहले पे पेकिंग यूनिवर्सिटी, सेकंड पे है नेशनल यूनिवर्सिटी ऑफ सिंगापुर जो कि सिंगापुर की यूनिवर्सिटी है। इंडिया की बात करें तो इंडिया का जो इंडिया की तरफ से जो पहले नंबर पर है वो है आईआईटी बॉम्बे। आईआईटी बॉम्बे वैसे तो इंडिया की तरफ से पहले नंबर पर है, लेकिन ओवरऑल एशिया में उसकी रैंक देखी जाए तो 40 नंबर पर है, तो ये याद रखना है। नेक्स्ट बात करेंगे Times Higher Education World University ranking 2023 में किस विश्वविद्यालय को शीर्ष रैंक प्रदान की गई है? तो ये वाली है टाइम्स वाली, अभी जो हमने देखा था वो क्यूएस रैंकिंग थी। इसमें पहला जो पहला ऑप्शन है येल यूनिवर्सिटी का, दूसरा हार्वर्ड यूनिवर्सिटी, तीसरा स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी, चौथा यूनिवर्सिटी ऑफ ऑक्सफोर्ड। तो यहाँ पर यूनिवर्सिटी ऑफ ऑक्सफोर्ड जो कि यूके की यूनिवर्सिटी है, इसको पहला स्थान प्राप्त प्राप्त हुआ है। अगर इंडिया की बात करी जाए तो शीर्ष जो दो दो सौ मतलब यूनिवर्सिटी या फिर कॉलेज है उसमें कोई भी इंडिया का नहीं है। शीर्ष थ्री हंड्रेड में है, जिसमें आईआईएससी बेंगलुरु जो साइंस विश्वविद्यालय है बेंगलुरु का वो शामिल है, लेकिन दो सौ में लास्ट में मतलब मतलब शुरुआत के दो सौ में कोई भी इंडिया का नहीं है। बस इतना याद रखना कि यूनिवर्सिटी ऑफ ऑक्सफोर्ड जो है यूके की पहले नंबर पर है। नेक्स्ट बात करेंगे ग्लोबल लाइबिलिटी इंडेक्स जो है 2022 में विश्व के किस शहर में रहने की दृष्टि से सबसे बेहतर माना गया है, किस शहर को? तो पहला ऑप्शन है टोरंटो, दूसरा है ज्यूरिख, तीसरा है फ्रैंकफर्ट, चौथा है यहाँ पर वियना। तो वियना जो ऑस्ट्रिया की राजधानी है, इसको रहने के लिए सबसे उपयुक्त माना गया है। नेक्स्ट है वैश्विक खाद्य सुरक्षा सूचकांक 2022 में भारत का स्थान कौन है? पहला यहाँ पर अड़सठवां, दूसरा इक्यासीवां या फिर सत्तरवां या फिर सौवां। तो वैश्विक खाद्य सुरक्षा सूचकांक में भारत का स्थान है 68 नंबर है भारत का। पहले नंबर की यहाँ पर बात की जाए तो पहले नंबर पर फिनलैंड है, सेकंड नंबर पर आयरलैंड है। पहले पे फिनलैंड है, इसमें भी याद रखिएगा। हैप्पीनेस में भी पहले नंबर पर है, खाद्य सुरक्षा में भी फिनलैंड पहले नंबर पर है, भारत का नंबर है 68। विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2022 में किस देश को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ था? तो प्रेस में जो है पहले नंबर पर है नॉर्वे। और अभी जब मैं ये वीडियो बना रही हूँ तब भी जो है 2023 का जो है प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक भी अब 2023 वाला आ गया है, तो 2023 में भी नॉर्वे पहले नंबर पर है। इंडिया की बात करें तो इंडिया 2022 वाले में बात करेंगे तो 150 नंबर पर था और 2023 वाले में बात करें तो 2023 में 161 नंबर पर है। तो दोनों यहाँ पर याद रखना है, 2022 में 150 था, 2023 में 161 हो गया है और पीछे चला गया है प्रेस स्वतंत्रता में इंडिया। नेक्स्ट बात करेंगे इंडिया इनोवेशन इंडेक्स 2021 में भारत के किस राज्य को शीर्ष तीन स्थान में शामिल नहीं, मतलब इनो इनोवेशन में शीर्ष स्थान में किसको नहीं रखा गया है? तो पहले नंबर पर कर्नाटका इनोवेशन में, सेकंड पे यहाँ पर तेलंगाना है, थर्ड पे हरियाणा है। शीर्ष तीन में उड़ीसा शामिल नहीं है, पहले नंबर पर कर्नाटक, सेकंड पे तेलंगाना, थर्ड पे हरियाणा है इनोवेशन में। पहला नंबर जरूर याद रखना है कर्नाटक है। क्रोमाइट के उत्पादन में भारत के किस राज्य का एकाधिकार है? ये वर्तमान का है सभी चीज़ें, तो ये वर्तमान में जो एकाधिकार क्रोमाइट हो या फिर बॉक्साइट हो तो उसमें उड़ीसा ही पहले नंबर पर है, उड़ीसा। नेक्स्ट बात करेंगे लौह अयस्क उत्पादन में भारत के तीन अग्रणी राज्य कौन से हैं?
तो पहले नंबर पर इसमें आएगा उड़ीसा, पहले नंबर पर उड़ीसा है, उसके बाद छत्तीसगढ़ है। ऑप्शन होगा यहाँ पर सी, उड़ीसा, छत्तीसगढ़ और कर्नाटक। नेक्स्ट बात करते हैं, वर्ष 2023 में विश्व में बॉक्साइट भंडारण के मामले में अग्रणी देश कौन सा है? तो गिनी, ऑप्शन होगा बी, गिनी में बॉक्साइट का भंडार सबसे ज़्यादा है। और गिनी कहाँ पर है? तो अफ्रीका महाद्वीप में हमने गिनी को पढ़ा था, जो कि ऐसे पूरा महाद्वीप है जो, और उसी में यहीं पर है गिनी। नेक्स्ट बात करेंगे, प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है, इसके तहत किसानों द्वारा रबी फसल के लिए दो परसेंट और खरीफ फसल के लिए डेढ़ परसेंट प्रीमियम का भुगतान किया जाता है। तो ये वाला कथन गलत है, यहाँ पे उल्टा लिखा है, रबी फसल के लिए ये डेढ़ परसेंट है और खरीफ की फसल के लिए दो परसेंट है। खरीफ के लिए दो परसेंट और रबी के लिए कम है डेढ़ परसेंट। किसान नामांकन के मामले में यह विश्व की सबसे बड़ी योजना है, ये वाला दूसरा वाला कथन सही है, केवल दूसरा वाला सही है, ऑप्शन होगा बी। नेक्स्ट बात करेंगे किसान क्रेडिट कार्ड योजना के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है, इस योजना की शुरुआत वर्ष वर्ष उन्नीस सौ पंचानबे में की गई थी, तो ये वाला गलत है, वर्ष उन्नीस सौ अट्ठानबे में क्रेडिट कार्ड योजना आई थी। सेकंड है यहाँ पर इसका उद्देश्य कृषि उत्पादों सेवाओं की खरीद के लिए सस्ती दर दर पर संस्थागत ऋण प्रदान करना था, तो दूसरा वाला सही है, ऑप्शन होगा बी, केवल दो। नेक्स्ट है, भारत में दालों का सबसे अधिक उत्पादन किस राज्य में किया जाता है? तो सबसे ज़्यादा जो दालों का उत्पादन होता है वो मध्य प्रदेश में होता है। ओवरऑल कुल दालों की बात की जा रही है, अगर अरहर की दाल की बात की जाए या फिर चने की दाल की बात की जाए तो उसमें महाराष्ट्र पहले नंबर पर आ जाता है। नेक्स्ट बात करेंगे 2021-22 में मोटे अनाज में का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है? तो मोटे अनाजों में नंबर वन पे है कर्नाटक, नंबर वन पे मोटे अनाजों में कर्नाटक है। 2021-22 में सर्वाधिक चावल उत्पादन में शीर्ष राज्य कौन से हैं? सबसे ज़्यादा चावल कहाँ पे उत्पादन हुआ? तो पश्चिम बंगाल पहले नंबर पर है, उसके बाद उत्तर प्रदेश है, फिर मध्य प्रदेश है। पश्चिम बंगाल, उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश चावल उत्पादन के शीर्ष राज्य हैं। अगर गेहूं उत्पादन की बात की जाए तो पहले नंबर पर उत्तर प्रदेश आ जाएगा, पहले नंबर पर उत्तर प्रदेश आ जाएगा, सेकंड पे आ जाएगा मध्य प्रदेश, सेकंड पे एमपी आ जाएगा और थर्ड पे पंजाब आ जाएगा, थर्ड पे पंजाब। पंजाब दोनों में जो है ये तीसरे नंबर पर है। केंद्रीय बजट 2023-24 में किसानों को ऋण प्रदान करने के लिए संस्थागत ऋण का लक्ष्य बढ़ाकर कितना रुपए कर दिया गया है? तो बस इतना याद रखना कि कितना है वर्तमान में, तो 20 लाख करोड़ रुपए इसको कर दिया गया है, ऑप्शन होगा डी। नेक्स्ट है, केंद्रीय बजट 2022-23 में ग्रामीण क्षेत्रों में कृषि उद्यमिता के विकास के लिए किसके गठन का प्रावधान किया गया है? तो पहला है एक्सेलरेटेड फंड, दूसरा एग्रीकल्चर एक्सेलरेटेड फंड, दूसरा तीसरा यहाँ पर स्टार्टअप फंड, इनमें से कोई नहीं। तो सही ऑप्शन होगा यहाँ पर एग्रीकल्चर एक्सेलरेटेड फंड की स्थापना की गई है कृषि उद्यमिता को बढ़ावा देने के लिए। नेक्स्ट बात करेंगे 2021-22 के बागानी फसलों के तृतीय अग्रिम अनुमानों के अनुसार बागानी फसलों का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है? तो बागानी फसलों की बात करें तो जिसको कहा जाता है प्लांटेशन क्रॉप, प्लांटेशन क्रॉप में जो पहले नंबर पर राज्य है वो है कर्नाटक, पहले नंबर पर कर्नाटक आएगा। और जो बागवानी जिसको कहते हैं उसको हॉर्टिकल्चर कहा जाता है, हॉर्टिकल्चर वाले में जो है उत्तर प्रदेश पहले नंबर पर है।
वर्तमान में नारियल का सबसे अधिक उत्पादन किस राज्य में होता है? तो नारियल उत्पादन में नंबर वन है कर्नाटक। नारियल उत्पादन में नंबर वन कर्नाटक है वर्तमान में। नेक्स्ट बात करेंगे, वर्तमान में बागवानी फसलों का अधिकतम किस राज्य में हुआ है? मतलब बागवानी फसलों का सबसे अधिक उत्पादन किस राज्य में हुआ है? तो अभी जो हमने बात की थी वो बागानी की की थी, ये बागवानी फसल है, तो इसका उत्पादन सबसे नंबर नंबर वन पर कौन है? उत्तर प्रदेश। सबसे अधिक कच्चा रेशम किस राज्य में उत्पादित किया जाता है? तो इसमें भी कर्नाटक पहले नंबर पर है रेशम में। ओवरऑल रेशम में कर्नाटक पहले नंबर पर है। और जो सहतूत से रेशम बनता है जिसको कहते हैं मलबरी रेशम, मलबरी रेशम में भी कर्नाटक पहले नंबर पर है। इरी और मूंग, मूंगा जो रेशम होता है, इरी रेशम और मूंगा रेशम में असम और बोडोलैंड पहले नंबर पर है। और एक होता है टसर रेशम, टसर रेशम में जो है झारखंड पहले नंबर पर है, झारखंड। ये सभी याद रखने हैं। ओवरऑल रेशम में कर्नाटक नंबर वन। बजट 2023-24 में घोषित मत्स्य क्षेत्र की नई उपयोजना का नाम क्या है? तो पहला ऑप्शन है यहाँ पर प्रधानमंत्री मत्स्य किसान समृद्धि योजना, दूसरा प्रधानमंत्री मत्स्य किसान समृद्धि सह योजना, तीसरा है मत्स्य किसान समृद्धि योजना या फिर मत्स्य किसान समृद्धि सह योजना। तो सही ऑप्शन होगा यहाँ पर प्रधानमंत्री मत्स्य किसान समृद्धि सह योजना। और इसके तहत आवंटन भी किया गया, गया है कितना? तो 6000 करोड़ रुपए का इसके लिए आवंटन भी किया गया है। नेक्स्ट बात करेंगे, एक जिला एक उत्पाद का शुभारंभ उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा कब किया गया था? तो एक जिला एक उत्पाद का जो शुरुआत की गई थी 2018 में की गई थी, one district one product one ODOP जिसको कहते हैं। तो ये चीज़ें इंपॉर्टेंट थी। वीडियो पसंद आया हो, यूजफुल लगा हो तो लाइक और सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वापस से एग्जाम के दिन भी, एक दिन पहले भी इसको रिवाइज कर सकते हैं। Thank you so much watching Breaktime Classes.